हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बहुत ही ब्यूटीफुल बनारसी साड़ी का रीयूज़ बताने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल बॉर्डर है और ये प्योर बनारसी साड़ी है। इसकी जो डिज़ाइनिंग है वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो इस साड़ी से हमें लहंगा और दुपट्टा क्रिएट करना है। 5.5 मीटर की ये साड़ी है। पल्लू पार्ट जो है वो हमें दुपट्टे में लेना है। तो ये दुपट्टा हमने निकाला है। दुपट्टे में दोनों साइड में पल्लू पार्ट में एक ही साइड में सारे बॉर्डर्स थे, तो वहाँ से हमने एक बॉर्डर का पैनल कट किया है ये वाला, और दूसरे साइड में ऐड कर दिया है, जिससे हमारे दुपट्टे में दोनों साइड में बॉर्डर आ जाएं। और एक साइड में जहाँ से हमने कट किया था वहाँ पर हमने पूरा जो बॉर्डर है साड़ी का वो बॉर्डर अटैच कर दिया है। तो इससे हमारा जो दुपट्टा है वो बोथ साइड से बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक दे रहा है और दुपट्टे की लेंथ भी प्रॉपर निकल गई है। अब दिखाते हैं कि लहंगा हमने कैसे क्रिएट किया है। तो ये है वो लहंगा जो हमने क्रिएट किया है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि ये दस कलियों का लहंगा है। यहाँ पर ट्वेल्व पैनल्स हमने नहीं लिए हैं, टेन पैनल्स लिए, फाइव फ्रंट में और फाइव बैक साइड में। और वेस्ट से हमें बिल्कुल स्लिम फिट करना था, तो वेस्ट पर हमने बॉर्डर अटैच करके साइड में हुक दिया है इस तरह से। इलास्टिक या डोरी कुछ भी नहीं, स्कर्ट पैटर्न में बनाया है और वेस्ट पे स्लिम फिट रखना था, इसीलिए हमने इसे कली पैटर्न में बनाया है। और लाइनिंग में हमने यहाँ पर कॉटन लाइनिंग दी है। तो I hope friends ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो, बनारसी साड़ी का ये ब्यूटीफुल सा क्रिएशन आपको पसंद आया हो। ब्लाउज़ के लिए मैं आपको बता दूं कि जो साड़ी का ब्लाउज़ था वही ब्लाउज़ इस लहंगे के साथ भी यूज़ किया जाएगा। तो हमें यहाँ पर सिर्फ लहंगा और दुपट्टा निकालना था। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। Thanks for watching.